नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Cricket Hustle. दोस्तों, भारत की ए टीम इंग्लैंड में हो रहे World test championship का फाइनल खेलेगी। वहीं भारत की बी टीम श्रीलंका में T20 ODI series खेलने वाली है। लेकिन यहां पर तीसरे नंबर का खिलाड़ी दिक्कत पैदा कर रहा है। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी बताएंगे आपको इस वीडियो में। तो अगर आप भी हैं श्रेयस अय्यर के फ़ैन तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, विराट कोहली की कप्तानी वाली भारतीय क्रिकेट टीम जून में इंग्लैंड के दौरे पर होगी, जहां उसे 18 जून से न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेलना है। इसके बाद टीम इंडिया को मेजबान टीम के खिलाफ टेस्ट सीरीज में हिस्सा लेना है। दोस्तों, अब टीम इंडिया के फैंस को कुछ ऐसा दिखने वाला है जो शायद पहले कभी नहीं हुआ है। जुलाई में टीम इंडिया श्रीलंका के दौरे पर जाने वाली है, जहां वो वनडे T20 series खेलेगी। दिलचस्प बात यह है कि इस दौरे पर रोहित शर्मा, विराट कोहली जैसे दिग्गज खिलाड़ी नहीं होंगे, क्योंकि इस समय वो इंग्लैंड के दौरे पर रहेंगे। मतलब श्रीलंका जाने वाली टीम में युवा खिलाड़ी नजर आएंगे। श्रीलंका दौरे पर 3 वनडे और 3 T20 match खेलेगी। श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड ने BCCI को जो कार्यक्रम भेजा है उसके मुताबिक ये दौरा 13 जुलाई से शुरू होगा। सबसे पहले वनडे मैच खेले जाएंगे। वनडे मैच 13 जुलाई, 16 जुलाई और 19 जुलाई को होंगे। दोस्तों, अब अगर बात की जाए तीसरे नंबर पर उतरने वाले खिलाड़ी की, जहां पर भारत के पास 3 खिलाड़ी मौजूद हैं, जिसमें पहला नाम आता है सूर्य कुमार यादव का, दूसरा नाम मनीष पांडे का और तीसरा नाम श्रेयस अय्यर का, जो कि तीसरे नंबर पर उतर सकते हैं। तो इन तीनों ही खिलाड़ियों में किसे उतारना है यह बहुत ही गंभीर फैसला होगा। तो आपको क्या लगता है तीसरे नंबर पर किसे उतारना चाहिए? आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।